Hello everyone, welcome back to Homework Corner. I hope you all are safe and healthy. आज हम करेंगे Hindi sample paper कक्षा एक से। ये तीस अंक का है। बीस अंक जो होते हैं, यानी कि टोटल अगर हमारा पेपर 50 मार्क्स का है तो 20 उसमें से रीडर पोर्शन के हैं और 30 हमारे ग्रामर पोर्शन के हैं, यानी कि हिंदी व्याकरण के होते हैं। तो चलिए इसी बात को ध्यान में रखते हुए मैंने ये पेपर सेट किया है अंक 30 का। पहला क्वेश्चन है, लिंग बदलो। राजा का क्या हो जाएगा? रानी, हाथी का हथनी, माता, पिता, बंदर, बंदरिया, घोड़ा, घोड़ी। ये 2.5 मार्क्स का है। दिए गए वाक्यों में क्रिया शब्द को रेखांकित करें। पक्षी आसमान में उड़ रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे जो उड़ रहे हैं वो क्या है? क्रिया है। राधा नाच रही है, तो यहाँ पे नाच रही जो है क्रिया है। माँ खाना बना रही है, तो खाना बना रही क्रिया होगा। मीरा पत्र लिख रही है, तो जो पत्र लिख रही है वो क्या होगा? हमारा क्रिया शब्द होगा। ये दो नंबर का है। अब आगे बढ़ते हैं, विलोम शब्द लिखें, ये 2.5 मार्क्स का है। दिन, रात, साफ, गंदा, नया, पुराना, मोटा, पतला, अपना, पराया। क्वेश्चन जो फोर है हमारा, मिलान करें, ये भी 2.5 मार्क्स का है। काला क्या हो जाएगा? काला, बादल, लाल, गुलाब, नीला, आसमान, मेहनती आदमी, मोटा लड़का। प्रश्न पांच है, दिए गए वर्णों में स्वर वर्ण को गोला व व्यंजन वर्ण को रेखांकित करें। तो इसे आप बहुत ही आसानी से जो है स्वर और व्यंजन फाइंड आउट कर लेंगे इसमें। ये फोर मार्क्स का है। वचन बदलो। अब कुर्सी का क्या हो जाएगा? कुर्सियां। लेकिन ध्यान रखना, जब हम कुर्सियां लिखेंगे तो स पर छोटी की मात्रा आएगी, ठीक है, और यहाँ पे चंद्र बिंदु आएगा। ताला, ताले, नदी, नदियां, नदियां पे भी द पे छोटी की मात्रा आएगी और यहाँ पे चंद्र बिंदु। लड़की, लड़कियां, माला, मालाएं, माला का क्या हो जाएगा? मालाएं। इस तरीके से लिखेंगे माला, मालाएं। ये भी हमारा 2.5 यानी कि 2.5 मार्क्स का है। ये भी हमारा 2.5 मार्क्स का है। अगला है हमारा, दिए गए खाली स्थान में उचित स्वरनाम भरे। तो आपको यहाँ पे स्वरनाम भरने हैं, ये भी 2.5 मार्क्स का है। तो यहाँ पर आपको जो उचित लगे वो आप स्वरनाम भर सकते हैं। जैसे वह अपनी माँ के साथ बाजार गई, मैंने अपना काम कर लिया है, आपका क्या नाम है या तुम्हारा नाम क्या है, मेरा भाई कल मुंबई से आया या तुम्हारा भाई कल मुंबई से आया। आप कहाँ रहते हो, तुम कहाँ रहते हो। ओके सॉरी, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क आएगा, प्रश्न सूचक चिन्ह आएगा, क्योंकि यहाँ पर हमने क्या पूछा है, प्रश्न पूछा है, तुम कहाँ रहते हो। नीचे लिखे शब्दों में उचित मात्रा लगाकर लिखिए। अब देखिए पैराना, तो आप इसको क्या बना सकते हो, पुराना, ठीक है। देवता, ठीक है, देवता। कबूतर, बड़े उ की मात्रा। मैं हिला, है पे आप छोटी ई की मात्रा लगाइए, महिला। श पे आप छोटी की मात्रा लगाइए तो बन जाएगा शिकार, ठीक है। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सही वाक्य पर टिक और गलत पर क्रॉस का निशान लगाइए। शब्दों का एक निश्चित अर्थ होना जरूरी है, तो ये वाक्य है बिल्कुल सही, ठीक है। किसी प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम का बोध कराने वाले को सर्वनाम कहते हैं, तो ये है गलत, क्योंकि क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। भाषा के दो रूप होते हैं, ये बिल्कुल सही है, लिखित और मौखिक। सर्वनाम का मतलब है सबका नाम, तो ये बात बिल्कुल सही है, ये वाक्य बिल्कुल सही है। दे गए चित्रों के दो दो नाम लिखे, ये भी हमारा 2.5 मार्क्स का है। तो ये है हमारा पेड़, तो पेड़ का आ, एक तो आप लिख सकते हो पेड़, वृक्ष, तरु, घर, भवन, सूर्य, सूरज, अगर बादल, मेघ, ठीक है। अगर हम इसको कंसीडर करेंगे तो बादल, मेघ या सूरज, सूर्य। मेरी प्यारी माँ पर निबंध लिखे, ये फाइव मार्क्स का है। इसके अलावा आप यहाँ पर एप्लीकेशन भी लिख सकते हो, तो जो भी आपके स्कूल में कराया गया है वो आप यहाँ पर पांच नंबर में लिख सकते हो। तो आज की इस sample paper में सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। Till then bye bye, stay safe, stay healthy.